हेलो माई यूटूब फैमली कैसे हैं आप सभी मैं मेरीद करती हूँ आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे स्वस्त और सुरचित होंगे तो अभी बज़े हुए हैं तो पैर का साथ मुझे लग रहा है टाइम हो रहा है और आज का वीडियो दो पैर से सिरू हो रहा है थो मैं हावे लेके बैठ गई हूँ मसीन और बच्चे तो आज कल पढ़ने जाने लगें तो दोपैर में ये थोड़ा सा फिरी वाला टाइम होता है तो इनका दो तिन चीज़ हैं इनका कर दूंगी ओफ नीचे से ये लोग आ गए हैं मतलब बच्चे पढ़के उसके बाद मैं कि वीजी वाला टाइम चल रहा है ना टाइम टेबल से कुछ होई नहीं पा रहा है लेकिन अभी सब सही हो जाएगा तो बस यहां पर मैं थोड़ी देर सो गई थी सोने के बाद फिर मैं अभी उठी हूं उठके थोड़ा साजकल गर्मी में बार बार इतना लगता है पता न जैसे लगते हैं ठंडे पानी से कितना हात्मूद होते रहें तो बस मेरे यहां पर हात्मूद होया है और इसके बाद फिर मैं आ गई हूं कपड़े उतारने के लिए कुछ मोसम आज ऐसा ही लग रहा है तो बस यहां पर वैसे तो मैं सारे पहली दू चुकी थी इनकी सारी तैयार यहां लगबग कर चुकी थी लेकिन फिर भी जो एक दो कपड़े थे जो इनको ले जाने थे जैसे वो ओडने वाला तो फिर वो मैंने आज दो दिया जो भी है मतलब इनका वो आज मैंने किलियर कर दिया और अभी मेरा साम का रूटीन समझ लीजिए और मतलब मैं आ आगे बात करती हूं और बस कपड़ों को रखने के बाद सीदा मेरे निकल ली आया कि फ्रेज से दूर और देखें हां पर भी बड़तन बच्चों को खान के लाया था न उसके रखें उनके पैग बगएरा भी रखें अब इसी थोड़ा सा और जादा वो हो गया है कि बच् दूने मतलब सुब ऐसे साम तक काम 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 तो खतम ही नहीं होते हैं हम उरतों का यह होता है हम मेरा ही नहीं सब लोगों का तो फटा फट से यहां पर मतलब चाय मेरी देखें यहां पर बनाने के लिए रख दिये मैंने और यह देखें कितने ताजा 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 मतलब बना लिया अए तो इहां पे मेर्टी यहाँ पर मेरे चाल पर सुधी तो UNकि अधनल ये लाका हुआ झाल धुद्ल billion को नकिします तो मैं पिला देती हूं कि उनको बहुत चोटी थी तब से मैं पिला रही है तो उनको चीज आदत में आ गई है तो उनको टते के साथ दूद्ध चाहिए सोती रहती है तब तो बस यहां पर यह भी लेटे हुए हैं और कल सुपह यह चले जाएंगे अभी यह तीनों के तीनों सोई हुए हैं और मतलए लेट से सोई हैं तो इतना नींद में थी कि वो दूद्ध पी नहीं रही थी कोई सी दोनों में से दूद्ध नहीं पिया है फिर यहां मैंने हार ठक के दूद्ध को मैं ऐसे ही रख दूँगी और मैं अपना चाहे पी लूंगी और तैयार हो लूँ करके नेकाल पाते हैं नहीं तो फिर नहीं हो पाता है तो बस यहां पढ़ाओ सा कंगी वगरा कर लेती हूं थोड़ा सा त्यार हो लेती हैं उसके बाद फिर जाओंगी में ठाइन जो आप एपने बाह हुआ हुआँ था हफ्याओ दएशो के साल में लोगों के यह मुझे टाइम निकालना पड़ता है और देखें यहां पर फिर मौसम इतना जादा खराब हो गया था साम को कि बहुत ज्यादा अभी देखाती हूं यह देखें ऐसा लग रहा था जैसे एकदम से अभी बारिस आने वाली है क्या बिल्कुल बादल एकदम से छा गए हैं थोड तो मैं भी ठीक हूं और आप ही बज़े हूं साम के पांच और मौसम आप देख सकते हैं कैसा हो रहा है मुझे लग रहा है बस अब आन्धी आने वाली है वैसे तुम्हें बढ़तान धूरने जा रही थी पर थोड़ा सा देखके धूँँगी और अंदर सब दू काम करने ल साथ्क खूस अब कल सोबय निकल जाएंगे इसा ही लग रहा है पस कुछ बता ही सकती है पताने क्या है यह जिंद्धिगी और कभी खुशी तो कभी गमबला है हर् हाल靡 पर बहरा है दो काफी अप लोगों के कमेंट आ रहें आप क्यो नहीं जा रहे हैं तो जाओगने जा तोड़ी से ही मतलब जैसे लग रहा था मौसम को देख के उतनी नहीं आई यह मौसम अभी खराब खराब जैसा ही दिख रहा है यहां पर पानी में पलटके रख दूंगे क्यों कि यह आरू का पानी हम लेते हैं लेकिन इसमें ले लेते हैं और इसके बाद फिर हम अपने मटक जो कि मैं रोटियां बनाते हूं आपने देखा ही होगा तो बस यहां से ले जाते हूं मैं तोड़के इनको तो यह दो तरीके की हैं यह एक सरसो की है और इसको हमारे डेचा बोलते हैं पता नहीं कुछ लोग साहिद जानते भी होंगे या नहीं तो उसकी लखड़ी है तो यहां पर देखी यह काट दिया है मैंने पालक और आज हम बनांगे साम में आलू बार्लक की सब्जी क्योंकि पालक रखा हुआ था यहां बना लेको था तो पिर आज साम को आलू का बना लेंगे तो यहाँ पर में बस आर्टा लिएे तो यहां यह देखिए यहां पर मतलब मेरी मतलब हमारी सबजी बनकर हो गई है तैयार आलू-पालक के कितनी अच्छी सबजी लग रही है काफी टेस्टी लग रही है देखने में तो फटा-फट से चली खा लेते हैं खाना यह रही मेरी रोटियां जो मैं बना के लिए के आई हूं क्योंकि मेरे पास ना काम बहुत सारा है और टाइम भी काफी हो गया है अभी बच चुके हैं पूरा काम खतम करते करते बड़तन बड़तन दो यह तो मुझे लारा साड़ी 9-10 बच ले थे फिर उसके बाद थोड़ा पहले से मैं ने किया लेकिन फिर भी बच रहा था इनके कपड़े वगएरा कपड़े तो प्रेस कर दी थे लेकिन जो ड्रेस ये पहन के जाएंगे वो भी प्रेस करनी थी और देखिए जिन्दगी ना मतलब क्या क्या रंग दिखा थी यह बस एची जिन्दगी फिर से दवारा से उसी मोड पर मुझे लेके आगी है जहां कि मैं त तीन साल पहले खड़ी थी तीन साल पहले तो मैं मतलब यहीं रहती थी अपने सस्राल में फिर मैं साथ में चली गई तो वहां उस टाइम का कुछ भी पता नहीं चला कि सब केसी निकल गया तीन साल 2019 में मैं गई थी लेकिन ऐसे ही होता है ना जब साथ में रहते हैं तो पता प्रफिश जानते होंगे क्योंकि फील्ड में तो बिल्कुर कौटर होते ही नहीं लेकिन वह बी बस आपको एक साल के लिए हैं और एक साल के बाद ना तो आपको सेविल में कौटर मिलेगा फिर आपको फैमली घर पर छोड़नी पड़ेगी तो बताएए बच्चों के बज़ से कम मिलता अभी मिलता नहीं क्योंकि अभी तो यह गए नहीं तो काटर कहां से मिल जाएगा तो बच्चों की यह साल भी फिर खराब हो जाती में यहां एड़ुशन नहीं कराती तो वहां पताने कितना दिन मिल लग जाता को आपको दूर भी इतना पढ़ता है कि दो दिन का लगता है तो इस वज़े से मतलब काफी सारी प्रोब्लम्स हैं जिनकी वज़े से फिर मैंने सोचा कि घर पर ही रहना अच्छा है कम से कम यहां परवार के साथ तो हैं वहां फिर वहीं हो जाता एक साल के लिए जाओ एक साल में आप समझी सकते हैं अच्छी से सेट भी न देख रहे हूं और अभी रात के दस साड़े दस बच चुके हैं तो इस वीडियो को भी मैं यहीं बेंड करूंगी मिलूंगी नेक्स्ट एक अच्छे से वीडियो व्लोग के साथ में और यह वीडियो अपको जरा सभी पसंद आये तो प्लीज लाइक सस्क्राइब सेयर जरू बियtin करौंगी मिलूग झास बदया ह Kubernetes करौंगी में नेक्स्त। सेयर नेक्स्टारी चुके झास वाल टार